चलि बच्चों, next is waves का अगला chapter, that is sound waves wave की मैंने जासे बड़ा शुबाब में कहा भी था कि कुल मिलाकर तीन chapter है wave on string, sound waves और wave optics wave on string और sound waves जो है ये दोनो class 11th के part है और wave optics जो है, वो of course optics का part है, इसलिए class 12th का part है लेकिन तीनों के अंतर more or less जो concepts है वो काफी अब तक similar है even EM waves भी आएगी class 12th के अंदर, उसके भी बड़ा concepts है, वो more or less sound wave और wave on string जैसे सही है equations तो more or less वैसे की वैसी है so ये चारों चेप्टर आपस में एक दूसरा से काफी related है और चारों में अगर बात करें तो sound waves है वो relatively easier side का chapter है और जादा important है as compared to wave on string wave on string के जितने सवाल पूछते है उससे जादा सवाल sound wave के पूछते है और easier भी होते है मैं एक बात और कहूंगा कि sound waves के जो last के दो-ती lecture है, उनके topics जैसे मतलब कि हो सेता है कि sound waves बड़ा आपन लग-मग-लबग, साथ या 8 lecture पड़े तो उसमें से जो last के तीन lecture होंगे, उनके सवाल थोड़े से जादा पूछते है जैसे उसमें Doppler effect हो गया और organ pipes हो गयी तो उसके सवाल अगर आप देखोगे तो चाहिए J.E. main हो, चाहिए IIT advanced हो दोनों में ही सिर्फ वो सिर्फ इन दो टोपिक के है, कौन से कौन से organ pipe और Doppler effect इन दोनों के सवाल relatively जादा पूछते है हाँ, इसका यार्थ बिलकुल नहीं है कि शुरुआत वाले portion के सवाल नहीं पूछते कम पूछते है बट शुरुआत वाला portion हमारे लिए इसलिए भी काम का है कि वो जो portion हम पढ़ रहे है शुरुआत में जो हम पढ़ रहे हो सकता है कि उसका बहुत सारा use जाए वो wave optics के अंदर भी हो जैसे खास तोर से interference बगरा जो topic है, उसके सवाल sound waves में आते कम है लेकिन sound waves में interference सीखते है और वही interference हम लोग wave optics में use भी करते है सारा का सारा chapter है अच्छा है लेकिन आप मान पे चल सकते हो कि चाहे जही main हो चाहे IIT advanced हो दोनों में ही last के जो दो-तीन chapter है, sorry, last दो-तीन जो lecture है, उनका weightage relatively जाता रहता है ये बात गाट बाद ले कि sound waves में जब भी revise करना हो तो last के दो-तीन lecture तो पक्के revise करने, बाकी तो ठीक है बटा शिरुवात वाले भी conceptually important रही और IIT बार होगा क्या बरोजा कब क्या पूछ ले, ठीक है चली बच्छा मैं यहापर रहना sound waves स्टार्ट करने से पहले एक-दो छोटी-छोटी बाते और बोलना चाऊँगा एक-दो concept है जो मैं अब भलके से आपको बोलना चाऊँगा इन concepts की जरुवत हमारी sound waves में बार-बार पढ़ेगी थियोरी में भी पढ़ेगी और आगे जाके सवालों के अंदर भी पढ़ेगी तो दो छोटे-वोटे concept है प्लीज उनको सुनियेगा, समझियेगा देखी बढ़ा मैं sound waves की start नहीं कर रहा हूँ sound waves पढ़ने के लिए कुछ pre-quisite है वो बता रहा हूँ तो उसमें सबसे पहला point जो है वो यह है कि अगर आपके पास इस तरह से कोई fluid है बढ़ा fluid मतलब gas भी हो सकती है और liquid भी हो सकता है यह आपके पास कोई fluid है ऐसा कोई fluid है इस fluid का जो volume है बढ़ा वो V है और चारो तरफ से जो pressure लग रहा है चारो तरफ से जो pressure लग रहा है बढ़ा वो आपका P है चारो तरफ से इस fluid पे जो pressure लग रहा है वो P है और इस fluid का जो volume है वो आपके पास V है ठीक है आपने क्या किया कि चारो तरफ से लगने वाले pressure को P से बढ़ा कर P प्लस DP कर लिया मतलग आपने चारो तरफ से एक तरह से force बढ़ा दी force अगर बढ़ा दी तो आपका liquid या फिर आपका fluid हलका सा compress होगा और जैसे हलका सा compress होगा हो सकता है कि आपके fluid का जो volume है वो change होकर पहले अगर V था तो अब शायद V प्लस dv हो जाए पहले चारो तरफ से pressure P था तो इस fluid का volume V था आपने pressure बढ़ा कर P प्लस dp कर दिया तो volume V से घट कर V प्लस dv हो गया सर आप भी कमाल करते हो कहते हो कि volume घट गया है और यहाँ पर प्लस लगा दिया हाँ बेटा लगा दिया dv मतलब change in volume यह positive हो सकता है negative हो सकता है हमारे वाले इस आप से गर देखे तो हमने pressure बढ़ाया है तो fluid का volume घटना चाहिए तो हम अपने आप समझ गया है कि इस dv की जो value है यह negative है तो अगर आप side हो से pressure बढ़ाओगे तो liquid हलका सा compress होगा या फिर fluid हलका सा compress होगा उसका volume थोड़ा सा घटेगा अब यहाँ पर एक term आती है that term is extremely important to us and that is bulk modulus बढ़ा क्या bulk modulus इस fluid का जो bulk modulus होगा it is defined as बढ़ा इसका हम B से तो represent करेंगे it is defined as उपर हम लिखेंगे change in pressure आपने कितना pressure change किया इससे हम इक नाम भी दे सकते हैं आगे जाकर देंगे भी stress बढ़ा उपर क्या use करेंगे stress और नीचे हम करेंगे strain उपर तो हमेशा क्या आएगा stress stress आपके पास हो गया है कि आपने pressure को कितना change किया है नीचे आएगा strain सरी ये strain क्या है बड़ा strain है change in volume upon actual volume तो strain है आपके पास change in volume upon actual volume ये आपके पास somewhat bulk modulus की definition है लेकिन हमें एक बात पता है कि pressure बढ़ा होगी तो dp positive आएगा pressure बढ़ा होगी तो liquid compress होगा तो of course volume घटेगा तो dv negative आएगा तो ये positive होगा तो ये negative होगा अगर आपने pressure घटाया तो of course volume बढ़ेगा तो ये negative होगा तो ये positive होगा ये positive होगा तो ये negative होगा तो कुल मिलाकर ये term negative आ रही है मैं ये चाहता हूँ कि इस fluid का जो bulk modulus है ये constant आना है काश ये positive हो तो मैं definition में जान बूझ के एक minus sign और लगा रहा हूँ इस minus sign का सिर्फ और सर ये अर्थ है कि ये एक तरह से इस bulk modulus वाले constant term को positive करना चाहता है तो अगर आपको याद करना हो तो आप याद कर सकते हो कि bulk modulus is simply minus dp upon dv into प्लीज बढ़ा ये याद रखे हालांकि हम bulk modulus बढ़ा अलग से एक chapter के नदर पढ़ेंगे भी बट तब भी बढ़ा मैं more or less ये बात है करूँगा ऐसा नहीं कि मैं नई बात कर लोगा तो आपके लिए इस chapter के इसाफ से कर देखे तो इतनी बात आपके लिए एक बार के लिए काफी है हमारा काम बन जाएगा I hope पहली बात आप बुसमें में आवे दूसरी बात sound waves पढ़ने के लिए एक छोटा सा prerequisite और है अगर आपके पास कोई gas है तो उस gas का pressure और volume जो है वो आपस में related होते है और उनके बीच में क्या mathematical relation होगा ये इस बात पर depend करता है कि process क्या है ये आप देरे देरे कभी ने कभी chemistry अंदर पढ़ भी लोगे बढ़ महलका साथ कह रहा हूँ कि किसी भी gas के pressure और volume को हम relate कर सकते हैं अलग-अलग process के लिए pressure और जो volume होते है उनके बीच में अलग-अलग relation आता है अगर आपके पास कोई isothermal process हुआ तो उसका मतलब उसका pressure into volume is constant क्या बोला बढ़ा? pressure into volume is constant मतलब pressure को दुगना करोगे तो volume half हो जाएगा pressure को 10 times करोगे तो volume 1 by 10 times हो जाएगा pressure को half करोगे तो volume double हो जाएगा तो isothermal process अगर कोई gas follow कर रही है it means that P into V is equals to constant ऐसी gas जो isothermal process को follow कर रही है कोई पूछले कि उस gas का bulk modulus क्या होगा? क्या पूछले? bulk modulus क्या हम निकाल सकते हैं क्या? निकाल सकते हैं मुझे तो dp upon db चाहिए अभी निकालता हूँ बढ़ा इस पूरी equation को differentiate करो करो बढ़ा एक function multiplied by दूसरा function एक function multiplied by दूसरा function होता तो हम कौन से rule लगाते हैं? multiplication rule चलो लगाता हूँ pressure को वैसे का वैसे लिख दिया volume का differential आएगा db अब उल्टा volume को वैसे का वैसे लिख दिया p का differential आएगा db right side में constant है constant का differential है तो 0 इसको उधर ले जाओ मेरे पास आगया p into dv is equals to minus v into dp और मेरे पास बड़े आराम से यहाँ पर आगया है कि dp upon dv is minus p upon v तो कोई gas जो isothermal process को follow कर रही है कोई ऐसी gas जो isothermal process को follow कर रही है उस gas का अगर कोई मुझसे पूछ ले कि bulk modulus क्या होगा I would say minus dp upon dv into v dp upon dv को मैं क्या लिख सकता हूँ minus p upon v v से v बड़ा cancel और bulk modulus जो आगया है वो gas के pressure के बराबर आगया है हमेशा नहीं सिर्फ उस gas के लिए जो isothermal process को follow करती है किसको follow करती हो isothermal process को follow करती है I hope you get the point ऐसी बटा एक छोटा सा पॉइंट और है मैं ज्यादा बोर नहीं करूँगा अब बटा sound wave स्टार्ट करने वाली है बस एक छोटा सा पॉइंट और अगर कोई gas adiabatic process follow करती हो सर ये adiabatic process क्या होता है बटा adiabatic process वो होता है जिसमें gas जो होती है वो ना तो बाहर से heat लेती है ना heat देती है उसके अंदर pressure और volume जो है वो इस तरह से related होता है P V raise to power gamma is equals to constant जैसे isothermal process में pressure into volume is constant बटा वैसे ही आपके adiabatic process में pressure into volume raise to power gamma is equals to constant gamma अपने आप में constant है जिससे आप adiabatic constant कह सकते हो जिससे बटा आप adiabatic constant कह सकते हो ये अकसर आपको सवाल में दिया होगा या फिर कैसे न कहां सकते हो इस बात को भी हम हलका फुलका कभी ने कभी discuss भी करेंगे बट एक बार के लिए आपसे constant माल के चलो कोई मुझे पूछे ले कि सर ऐसी gas जो adiabatic process को follow करती हो क्या हम उसका bulk modulus निकाल सकते हैं क्या हम जी हम बिलकुल निकाल सकते हैं बटा वही मुझे dp upon dv चाहिए क्योंकि bulk modulus के formula में dp upon dv आया था तो मुझे बचे ही है निकालते हैं इस expression को differentiate करो pressure वैसा का वैसा v raise to power gamma का differentiate होगा gamma times v की power gamma minus 1 into dv plus अब v raise to power gamma वैसा का वैसा और p का differentiate dv right side में constant है constant का differentiation तो of course 0 लिखेंगे और क्या लिखेंगे और इस बिटा में v raise to power gamma minus 1 v raise to power gamma minus 1 cancel कर सकता हूँ मैरे पास आगया gamma p dv is equals to minus v into dp यहाँ से मैं dp upon dv लेख सकता हूँ minus gamma p upon और अगर तो मुझे से पूछ ले कि सर्ट एडिबेटिक प्रोसेस का bulk modulus क्या होगा मैं कहूँगा पीटा formula क्या था minus dp upon dv into v that is minus पीटा what is dp upon dv that is minus gamma p upon v into v v से v cancel minus से minus cancel bulk modulus की value आगी है gamma times p पीटा फिर से बोल रहों gamma की value की बटा तो में चाहाँ सोचने की जरूत नहीं है यह हम देख लेंगे कोई इतना बहुत बड़ा task नहीं है gamma हम देख लेंगे मैं आपको याद भी करा सकता हूँगे gamma की value क्या होगे बहुत ही आसान सा काम है बटा कोई tough काम नहीं है आपकी जितनी भी monoatomic gases होगे सरी यह monoatomic gases मतलब बड़ा monoatomic gases मतलब जैसे जिनका एक ही atom होगा हो helium, neon, वगर वगर उनके लिए आप gamma याद कर सकते हो 5 by 3 बड़ा क्याद कर सकते हो 5 by 3 ठीक है इसी तरह से आपकी जितनी die atomic gases होगे जैसे oxygen, nitrogen, chlorine वगर वगर उनका gamma वड़ा तुम याद कर सकते हो 7 by 5 और जितनी आपकी polyatomic gases होगे हाला कि हम इसको बाद में आगे जाकर ऐसे linear, non-linear type भी तोड़ेगे हैं पर एक बार आप नहीं याद कर लो कि polyatomic वड़ा जिनके पास 2 से ज़ादा atom हो, जैसे ammonia उनका gamma जो बोगा वड़ा वो 4 by 3 हो तो आपका जो bulk modulus होगा हो, gamma times p पी मतलब उस gas का pressure जो आपको इस वाल में दिये रखा होगा और वो gamma वड़ा में आपको more or less याद करा दिया है कि monotomic का gamma 5 by 3 याद करें, diatomic का आप 7 by 5 याद करें और polyatomic का आप more or less 4 by 3 याद करें इनकी details of course इनकी अलगलग chapters में आती रहती है, बट आपको सिर्फ और से इतना ही जानने के ज़रूरत है, इतना जानने से हमारा sound का कोई भी सवाल नहीं रुकेगा, ठीक है, तो मैंने पहले ही सारी के सारी को जो भी extra information आपको चाहिए थी मैंने आपको दे दी, अब इनके अलावा आपको किसी और extra information के ज़रूरत नहीं पढ़ेगी sound chapter के अंदर, बाकी तो ठीक है बटा आगे जाके और भी अपन को तो पढ़ना ही है हो सकता है कि आपने chemistry के अंदर बिश्टर की बाते पहले से पढ़ भी रखे हो तब तो बटा लिखने की भी ज़रूरत नहीं अगर आपको पहले से याद है otherwise कोई बात नहीं बटा, मैंने लिखा दो दिया आगे चलिए बटा now मुद्धे पर आते हैं our sound waves sound waves हमारे पास एक three dimensional longitudinal mechanical wave है of course हमारे communication के अंदर सबसे ज़्यादा जो useful है that is of course sound wave हमारे बोलने पर sound एक जगह से दूर से जगह दर travel करती है और हमारी बात को एक जगह से दूर से तक पहुचाने के लिए sound wave काम आती है और एक बात लेक सकते हो sound wave is a longitudinal mechanical three dimensional हर बात को धीरे धीरे देखते है सबसे पहले longitudinal है अच्छा पहले एक बात हो इसका source कौन है sound का जो source है वो mostly एक vibrating object होती है कोई ने कोई ऐसी object जो vibrate करती है इसका source will be some vibrating object that or vibrating object may be एक tuning fork जो vibrate कर रहा हूँ बढ़ आप जानते हो tuning fork के जो prongs होते हैं वो ऐसे ऐसे vibrate करते हैं और उसके करण of course sound create हो सकती है हमारा जो vocal code है आप जब बोलते हो तो आपका जो vocal code है यह ऐसे ऐसे vibrate करता है vibrations के amplitude बहुत छोटे है इसलिए दिखते तो नहीं है लेकिन अगर आप ऐसे अपने उंगली पुट करोगे और बोलोगे तो आपको इस बात की feel आएगी आपका जो vocal code है वो ऐसे ऐसे vibrate कर रहा है तो मैं कह सकता हूँ कि अगर vocal code यह भी vibrate कर रहा है guitar string of course जो भी आपके speaker वगर होते है उनका जो परदा होता है जो diaphragm होता है वो भी इस तरह से vibrate कर रहा होता है जो भी आपके speakers होते है DJ होते है वो इस तरह से vibrate कर रहा होता है कुल मिलाकर आपके sound का जो source है वो कोई ने कोई vibrating source होगा ऐसा सोर्च जो लगाता रहे इस तरह से वाइबरेट कर रहा होगा अच्छी बात है सरी ये क्या बोला आपने है longitudinal wave हमारी जो sound है वो एक longitudinal wave है सरी ये longitudinal wave है इस बात का क्या अर्थ है बड़ा इस बात का अर्थ ही है कि अगर मैं ऐसा कहूं कि मेरे पास ये tuning fork है तो ये tuning fork ऐसे ऐसे oscillate करेगा ये tuning fork जैसे ही यूँ oscillate करेगा ये अपने जस्ट नस्दीक वाले air molecule को भी ऐसे ऐसे oscillate करवाएगा ये वाला molecule अगले वाले molecule से टकर करेगा और ये अगला वाला molecule भी ऐसे ऐसे oscillate करेगा याद कीजिए कि string wave के अंदर हमने string के particles को यू यू चलाया था तो सारे के सारे medium particles ऐसे ऐसे जा रहे थी सारे के सारे disturbance यू झा रहे थी लेकिन रसी के particles इस-ैस तरह से oscillate कर रहे थे इस कारण से रसी की wave को हम लोगों ने transverse wave कहा था लेकिन यहां पर आपके लिएम पार्टिकल्स हैं जिस तरफ आपकी डिस्टर्बेंच जा रही है जिस तरफ आपकी वेव जा रही है आपकी मीडियम पार्टिकल्स भी उसी लाइन के लोंग उसिलेट कर रहे हैं These kind of the waves are known as of course longitudinal waves यह definition हम लोगों ने wave on stream में पहले से लिख रख किये, fair enough, आगे चलते हैं, हमारे जो wave है, sorry, हमारे जो sound wave है, यह mechanical wave है, when I say mechanical wave, I mean that इसे medium के जरुत पड़ेगी, बिना medium के sound travel नहीं होगी, तो आप कह सकते हो कि इसे medium के जरुत पड़ेगी, अगर आप vacuum में जाकर चिलाओगी, बिना किसी को कोई आवाज नहीं पहुंचेगी, चाहिए, तो medium के जरुत पड़ेगी, चाहिए वो air हो, इवन चाहिए solid हो, लेकिन mechanical wave जो है, उसको तो medium के जरुत पड़ती है, तो आपके sound इधर भी जाएगी, इधर भी जाएगी, इधर बाहर भी आएगी, अंदर भी जाएगी, हर तरफ जाएगी, आपके जो sound है, वो of course एक three dimensional wave, आपके पास जो sound है, बड़ाओ आपके पास एक three dimensional wave, fair enough, मैं एक बाहर के लिगे सारी बातें मिटा रहा हूँ, साउंड की इक्वेशन वगर है, ये भी हम आराम-आराम से देखेंगे, पहले कुछ जनरल बाते हैं हम और कर लेते हैं। साउंड कितनी लाउड होगी, क्या होगी, क्या नहीं होगी, वो एम्प्रिटुड वगर है पर डिसाइड होगा, साउंड की quality में, साउंड की frequency का बड़ा रोल है। अगर एक सेकंड के नदर 100 times oscillate कर रहा है, तो ये medium particles को भी एक सेकंड के नदर 100 times oscillate कर रहा है। और सारे के सारे जितनी medium particles हैं, मतलब air particles हैं, उनको exactly उसी frequency से oscillate कर रहा है, जिस frequency से आपका ये turning fork oscillate कर रहा है। इसी तरह से माल लिजे कि आपके पास कोई DJ या speaker का जो diaphragm है, जो परदा है, वो इस तरह से oscillate कर रहा है। इसकी frequency अगर माल लिजे 1000 Hz है, तो इस बात का ये अर्थ है कि ये जो diaphragm है, ये जो परदा है हमारे इस DJ का या पिर किसी speaker का, ये एक सेकंड के नदर 1000 बार ऐसे ऐसे oscillate कर रहा है। तो ये अपने आगे के जितने भी air particles हैं, उनको भी oscillate कराएगा, और उनको भी medium particles को oscillate कराएगा, किस frequency से, 1000 Hz की frequency से। हमारे पास nature के अंदर लग भग लग भग जितने भी sources हैं, वो सिर्फ और सिर्फ एक frequency दे ऐसा जरूरी नहीं है, जैसे मेरी आवाज या अगर आप सुन रहे हो, तो बड़ा obvious बात है कि मैं सिर्फ और सिर्फ एक अकेली frequency नहीं दे पा रहा हूँ, मैं bunch of frequencies दे पा रहा हूँ, लेकिन tuning fork जो ना, ये तो सिर्फ और सिर्फ एक ही frequency देगा, मालनो tuning fork 50 Hz लिखावा है, तो इसका मतलब है 50 Hz के sound ही emit करेगा, लेकिन हम अपनी बात करें, किसी musical instrument की बात करें, किसी speaker की बात करें, तो उसमें से सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ एक frequency नहीं निकलती, उसमें तो हजा के अंदर 200 oscillations कर रहा है, ऐसे longitudinal direction में, और जो medium के particles हैं, उनको भी ऐसे एक second के अंदर 200 times oscillate करा रहा है, this is the frequency of sound, I hope you get the point, एक बात रहा है, हमें, मैं इंसानों की बात कर रहा हूँ, हमें इंसानों को कोई भी sound सिर्फ और सिर्फ तभी सुनाए देगी, तभी audible होगी, जब frequency जो ह है, वो बड़ा 20,000 hertz और 20 hertz के बीच में, 20 hertz से लेकर 20,000 hertz के बीच में, अगर किसी sound के frequency हुई, तभी हम इंसानों को वो वाले sound audible होगी, सुनाए देगी, इस frequency से कम की sound और 20,000 hertz से ज़्यादा की sound जो है, यह हमें audible नहीं होगी, यह values बहुत subjective है, इनको है न, ऐसे नहीं कि इनसान की definition बताने में, तुमने use कर लिया, कि ऐसा living organism, जो 20 hertz से लेकर 20,000 hertz तकी frequency सुन सके, उसको हम human being कहेंगे, ऐसा नहीं है, यह कोई hard and fast नहीं है, कोई, है न, ऐसा नहीं कि 20 hertz से लेकर 20,000 hertz को hard and fast है, एक rough range, एक rough range है, कि हम human beings जो है, वो sound को तभी सुन पाते हैं, जब sound की frequency जो है, वो 20 hertz से लेकर, 20,000 hertz के बीच में, 20 hertz और 20,000 hertz के बीच के अगर frequency हुई, तभी आपके sound audible होगी, अदरवास बड़ा हमलों को audible नहीं होगी, ठीक है, अगर कोई frequency, 20,000 hertz से अगर जादा हुई, 20,000 hertz बड़ा है, के मतलब of course kilo, 20,000 hertz से अगर जादा हुई, तो उस sound को बड़ा हम ultrasonic sound गहेंगे, ultrasonic sound गहेंगे, of course इस ultrasonic sound को हम सुननी सकते हैं, हाला कि काफे सारे experiments बगर में काम आते हैं, लेकिन हम नहीं सुन सकते हैं, 20 hertz से अगर छोटी हुई, तो इसे हम infrasonic sound गहेंगे, वो sound ज़रूर है, हम नहीं सुन पारें, कोई बात नहीं, बड़ा हो सकता है कि बाकी animals सुन पारते हैं, है न, हो सकता है कि बाकी animals सुन पारते हैं, तो 20 hertz से अगर छोटी frequency है, तो आप उसे infrasonic sound कह सकते हो, और 20,000 hertz से अगर जादा frequency है, तो इसे हम ultrasonic कह सकते हो, dogs जो हैं, बड़ा dogs जो हैं, वो 50,000 hertz तक की frequency सुन सकते हैं, 50,000 hertz frequency तक की sound सुन सकते हैं, इसका मतलब 20,000 hertz से लेकर 50,000 hertz तक की frequency की sound है, वो हम लोग तो नहीं सुन पाएंगे, लेकिन dogs सुन सकते हैं, इसका मतलब यह नहीं कि dog नहीं यह वाली आवाज़ा सुन के कोई बहुत बड़ा कमाल कर लिया है, क्यों मैं record देख, हमने कितना photo हूँ, ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसी कोई sounds बहुत ज़दा होती भी नहीं होंग we don't know, ऐसा कोई बहुत ज़दा sounds होती भी नहीं होगी, और अगर ऐसे sounds होती भी हैं, तो हमार पास ऐसे equipments हैं, जो उन sound को perceive कर सकते हैं, ठीक है, वो सब्सक्राइब करके, audible वाले में convert कर सकते हैं, लेकिन ऐसे बहुत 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 ज़दा sounds है नहीं, जिनको dog सुन पाते हो, तो बीस हजार हर्ट से लेकर पचास हजार हर्ट से गहर कोई sound है, तो हम नहीं सुन पाएंगे, dog सुन पाएंगे, bats जो होते हैं, चमकादर जो होते हैं, बढ़ा वो तो till, one lakh hertz, मतलब thousand kilohertz तक की frequency भी सुन लेते हैं, again मैंने कहाने हैं बढ़ा, कि बीस हजार हर्ट से जादा औ और एक लाग के बीच वाले जो frequencies, bats सुन पा रहा हैं, हम नहीं सुन पा रहा हैं, तो ऐसा को बहुत बढ़ा loss नहीं है, बहुत जार sound ऐसी है भी नहीं, ठीक है, जो इस range में लाई करते हैं, तो हमारा कोई बहुत बढ़ा नुकसान नहीं कि, oh my god, बगवान ने मुझे इंसान की बनाया, बैट की नहीं बनाया, ऐसे सोचने की ज़रत नहीं है, ठीक है, इतना कोई infinity complex मतलड आवा हो, ठीक है, ठीक है, ऐसे तो rhinosaurus जो होते हैं, वो तो कम से कम 5 hertz तक की frequency भी सुन सकते हैं, मतलब हम तो 20 hertz तक की frequency सुन सकते हैं, 20 से लिकर 5 hertz तक की frequency जो हम दो नहीं सुन होते हैं, होते हैं कोई healthy or fluffy sound, I don't know, हमें तो भी खास पर पढ़ा नहीं कि अच्छा हम यह वारे sound नहीं सुन पाए, लेकिन रायनों सरस 5 hertz तक की frequency सुन सकते हैं, हाँ, मैं इस बात को फिर से repeat करता हूँ, कि हम लोग जो frequency हैं, वो 20,000 hertz से 20 hertz के बीच की सुन पा रहें, यह values subjective है यह हर इंसान टो इंसान अलग भी हो सकती है, पता लगा कि तुम्हारा चोटा भाई जो है, वो 19 hertz की frequency सुन पा रहा है, तुम्हारा चोटा भाई जो है, वो 19 hertz की frequency सुन पा रहा है, और तुम कहतो कि हमारे sound बगा रखा है, कि 20 hertz तक की frequency सुनने वाले लोग ही इंसान है, और त तो 19 Hertz की Frequence सुन पारा है, तो पक्की बात है कि इंसान नहीं है, तो पक्की बात है कि राइनोसुरस है, ऐसे नहीं गोलना है, ठीक है, यह मैंने कहा नहीं गड़ा, subjective values हैं, यह इंसान को इंसान वेरी कर सकती है, थोड़ा बहुत प्लस माइनस चलता है, ठीक है, तो ऐसा नहीं तो values थोड़ी subjective है, इनको लेके घर में जगड़े नहीं करने हैं, ठीक है, आगे जबते हैं, next, हमने frequency की बात को discuss किया, लेकिन जैसा मैंने कहा कि हमारे जितने भी sources हैं, हम अपने आपको भी अगर एक source कहें, तो हम जितने भी sources हैं, वो सिर्फ और सिर्फ एक एकलोती frequency emit करें हैं, ऐसा नहीं है, we emit bunch of frequencies, और overall हमारी आवाज किस तरह से perceived की गई है, that is more subjective, उसमें बहुत सारे और पैरामेटर्स है, इन सारे पैरामेटर्स को मिला कर हमें एक नई term define करते हैं, pitch, बढ़ा क्या term define करते हैं, pitch, आप एक छोटी से term लेख सकते हो, थोड़ी सी बढ़ा, ठीक है theoretical type की है, लिखना चाहरा बटा लिख सकते हो, pitch, क्वाबेश तरह से लिख सकते हो, our brain interprets sound primarily in terms of subjective quality non-ass pitch हमारा जो बड़ा brain है, वो कैसे भी sound को सुनकर ऐसा नहीं किसकता है कि अच्छा, ये वाले sound hundred hertz कि थी, ये वाले sound thousand hertz कि है, या फिर ये वाले sound 15,000 hertz कि है, ऐसा hemaria दिमाउग जो हो, gelecek परसीन नहीं कहसता हां, हमारा दिमाउग जो हो more or less इतना बता सकता है कि ये वाली अवाश थोड़ी भारी है, ये वाली अवाज थोड़ी तीखी है, शार्प है, ये जो भारी है या शार्प है, ये more or less थोड़ी subjective बाते हैं, जिसके अंदर बहुत सारे और पेरामेटर्स आ गए, इन सारे के सारे पेरामेटर्स को मिलाकर हमने एक नए टर्म डिबेंड कर दी पिच, ब जो आवाजें कम frequency range में होती हैं, उन्हें हम नाम दे देंगे low pitch, जितनी आवाज भारी होती हैं, बढ़ा सारे के सारी low pitch होती हैं, भारी आवाज, जैसे अकसर man की आवाज अकसर भारी रहती है, तो उनकी frequency थोड़ी सी lower side बे रहती है, तो हम बोलते हैं कि वो low pitch है, इसी तरह से अगर माल लीजे कि higher frequency, अगर higher frequency range है, it means that उसका हम बोलते हैं कि that is high pitch, sir high frequency range में कौन रहे हैं, गल्स की आवाज अकसर थोड़ी सी तीखी होती है, तो हम कहते हैं कि उनकी frequencies जादा है, या पर simple शब्दों में कहें, तो उनकी आवाज थोड़ी सी higher pitch में है, छोटे बच्चे र होते हैं, ऐसे 10-10 बड़ा इस तरह की आवाज आती है, बरतन गिरते हैं, उनकी कारण जो आवाज आती है, थोड़ी आवाज शार्प होती है, थोड़ी सी मतलब unpleasant होती है, वो जो शार्प आवाज होती है, आप उनको कह सकते हो कि वो higher pitch में है, तो आवाज जितनी भारी हो, आप कह सकते हो कि जैसे भैस की आवाज, जैसे मैंने कहा कि बड़ा मेंन की आवाज, उनको आप कह सकते हो कि ध्यार lower pitch, low frequency, और जो आवाज शार्प होती ही हो, जैसे गल्स की आवाज, छोटे बच्चा जो चिलाता है, रोता है, उसकी आवाज, बरतन गिरने की आवाज, ये सारे का सारी जो आवाज हैं यह higher frequency range में होती है और of course यह आपकी high pitch voices होती है तो आप ऐसे याद कर सकते हो high pitch मतलब higher frequency range low pitch मतलब lower frequency range इतने याद रखने से हमारा काम चल जाएगा तो हमारा जो brain है वो exactly कितनी frequency है उसको perceive नहीं करता हमारा दिमाग सिर्फ और सिर्फ यह perceive करता है कि जो frequency है वो किस order में है वो कम frequency है, जादा frequency है जादा frequency range में होका उस high pitch बोलते हैं कि कम frequency range में होका उसे हम lower pitch बोलते हैं इतना साइब बोलने हैं इससे काम चाल जाएगा ठीक है बटा एक सवाल देखे sound of wavelength 3 mm and speed of sound 400 meter per second एक sound है wavelength दिरिखिया 3 mm और speed of sound दिरिखिया 400 meter per second is this sound audible to us बटा ये वाले sound audible है या नहीं है तो आपको कि सर ओडिबल है या नहीं है ये decide करेगी frequency सर काश में frequency निल से निकाल पाऊ सर frequency आपने formula तो सिखा है नहीं बटा सिखा तो रखा है किसी भी wave की speed और किसी भी wave का lambda ये दोनों आप पस में किस तरह से frequency निकाल सकते हैं यह मैं आपको पहले से सिखा चुका हूँ transverse wave में बता चुका हूँ आपको वड़ा याद ही होगा कि frequency is of course speed of wave upon lambda I really hope अपको याद होगा speed of wave 400 meter per second lambda 3 millimeter that is 3 into 10 raise to power minus 3 meter meter से meter cancel बड़ा मेरे पास आगे 4 by 3 into 10 raise to power 5 1 upon second बड़ा 1 upon second is of course hertz बड़ा 4 by 3 is 1.3 into 10 raise to power 5 hertz kilohertz में अगर convert करना चाहो तो आप लिख सकते हो उसे 130 kilohertz बड़ा चेक करो सही लिखाने 130 kilohertz 130 kilohertz बड़ा 1,30,000 hertz सुन पाऊंगे क्या आप बोलो कि नहीं सर मैं तो सिर्फ और सिर्फ मैं ऐसा हम अजूम कर रहे है is this sound audible to us तो मैं अजूम कर रहा हूं कि सारे के सारे लोग तो सुनने वाले हो human beings है सारे लोग जो सवाल कर रहे है वो human beings है ऐसा मैं अजूम कर रहा हूं तो of course हम यह वाले sound तो नहीं सुन पाएंगे तो no limit थे बड़ा no limit थे एक तरगा और सवाल पूछ लो बड़ा एक sound है जसकी wavelength जो है बड़ा वो 4 mm है और speed of sound जो है वो आपके पास 300 meter per second है आपको बतानी है कि हमारे लिए ये वाले sound audible है या नहीं है तो again audible है या नहीं है ये कौन डिसाइड करेगा frequency frequency lambda और V से कैसे निकाद हम जानते बड़ा that is V upon lambda V है 300 meter per second divided by 4 mm that is 4 into 10 raise to power minus 3 meter बड़ा कितना आ गया 300 divided by 4 बड़ा कितना आ गया 75 thousand thousand को बड़ा मने किलो लगा दिया 75 kilohertz 75 kilohertz की frequency है ये तो 75 kilohertz की frequency हम लोग सुन पाएंगे क्या नहीं अगर हम बैट होते तो सुन लेते of course मैं आजूम कर रहा हूँ कि हम लोग बैट नहीं है ये assumption दो चले गरा हूँ तो हम लोग ये वाली sound भी नहीं सुन पाएंगे अगर बैट होते हैं तो हम सुन लेते ये वाले frequency भी हम नहीं सुन पाएंगे एक और सबाब बढ़ाब के पास लेम्टा जो है बढ़ाब वो दे रखा आपको 20 mm और speed of sound जो है बढ़ाब आपको दे रखा है 280 मीटर पर सेक्ट आपको बताना है कि ये वाले sound आप सुन पाएंगे या नहीं सुन पाएंगे जल्दी से कर लो बच्चों फटा फट कर दो frequency is v by lambda v है 280 मीटर पर सेक्ट लेम्डा है 20 mm तो 10 रेस तो पाउर माइनस 3 मीटर मीटर से मीटर कैंसल 0 से 0 कैंसल बड़ा 14 किलो हर्ट्स आएंगे बड़ा ये 10 रेस तो पाउर 3 उपर गया तो वो तो 1000 हो गया 1000 लेगा 14 किलो हर्ट्स हम तो 20,000 हर्ट्स तक की frequency सुन सकते हैं और ये वाले frequency बड़ा सिर्फ होसर 14,000 हर्ट्स है इसको तो हम सुनी लेंगे तो आपके सिर्फ के सर बिलकुल ये वाले साउंड हम बड़े आराम से सुन सकते हैं हमें किसी प्रकार का कोई issue नहीं ठीक है बच्च तो कोई भी sound हमें audible होगी या नहीं होगी ये decide करेगी उसकी frequency तो कभी आप से पूछ लेकिए वाले sound audible है या नहीं है तो समझा देना उसको आप कि audible है या नहीं ये frequency decide करेगी और frequency हम इस तरह से judge कर सकते हैं आगे जिबी बच्च next is sound wave in terms of displacement आसान सा काम है बिलकुल टफ नहीं है आराम से काम बन जाएगा सुनना बिटा पहले हमने wave on string के अंदर याद कीजी बड़ा रस्सी हुआ करती थी ऐसे जैसे ही इसमें कोई traveling wave जाया करती थी तो रस्सी के particles हो थे वो transverse direction के अंदर move करने लग जाया करते थे किसी time t पर x distance वाला जो particle है उसका y direction में कितना displacement हुआ है ये जो y था ये किस किस पर depend करता था x पर और t पर कौन से particle की बात कर रहे हो और किस time पर बात कर रहे हो इससे decide होता था कि इस particle का displacement कितना होगा transverse direction में और ये जो transverse direction में displacement बतानी वाले जो equation थी that equation वाजवार है equation of the wave लेकिन इस बार क्या है कि जैसे ही आपके पास कोई sound का source है बड़ा सबसे easiest source तो मेरे पास tuning fork ये tuning fork जैसे ही yun oscillate करेगा बड़ा मामला यहीं change हो गया यहाँ पर आपका source yun oscillate कर रहा था यहाँ पर आपका source yun oscillate कर रहा है तो जैसे ही ये source आपका yun oscillate करेगा सारे के सारे medium particles oscillate करने लग जाएंगी लेकिन इस बार medium particles जो है वो yun yun oscillate ना करके ऐसे ऐसे oscillate करेंगे तो इस tuning fork के ऐसे ऐसे oscillate करने के कारण यहाँ से x distance दूर जो particle की mean position यहाँ पर थी यह वाला particle भी ऐसे नहीं longitudinal direction के अंदर ऐसे ऐसे oscillate करने लग जाएगा और किसी भी time t पर इसका जो displacement है किसी भी time t पर इसका जो displacement है मैं उसको s से represent कर रहा हूँ किस से represent कर रहा हूँ? s से sir y से क्यों नहीं कर रहे है? कर सकते थे लेकिन y से मेरे बच्चे confused हो रहते है मेरे बच्चे करते है sir y से यह feel आती है कि यह particle यह जा रहा है क्योंकि wave जा रही है x के along sir अगर आप y लिखते है तो मैं हलका से confused हो था कि शायद particle y हो जा रहा है नहीं बटा जा तो y हो रहा है sir इधर जा रहा तो x क्यों नहीं लिख रहे है s क्यों लिख रहे हो x इसले लिख रहा हूँ क्योंकि x जो है वो तो इस particle की mean position कि actual में जब sound wave नहीं जा रही थी तब इसकी position क्या थी वो बताने काम आ रही है ये जो s है ये तो ये बता रहा है कि sound आने के कारण x distance पर जो particle था उसका किसी time t पर कितना displacement है तो आप कह सकते हो कि sir ये वाला particle y में move कर रहा था और ये वाला particle x के along move कर रहा है लेकिन इसके displacement को x से रेप्रेजेंट करके s से रेप्रेजेंट इसले कर रहे है क्योंकि x वाला जो term है वो तो हमने use किसके लिए कर लिया इसकी जो equilibrium position थी इसकी जो actual position थी वो बताने के लिए अब मैं कह सकता हूँ कि ये जो displacement होगा ये function होगा किसका function होगा कि आप किस particle की बात कर रहे हो क्योंकि अलग-अलग particle का displacement अलग-अलग है और किस time पर बात कर रहे है और तो और मेरे बच्चे बोलेंगे sir ये s क्या है this is displacement of medium particle of course from equilibrium position x क्या है ये जो इसकी equilibrium position थी बड़ा वो थी किसी भी time t पर किसी भी x वाले particle का displacement इस longitudinal direction नों क्या होगा वो जो equation बता है कि that equation will be our equation of wave ये मेरे बच्चे ये भी कहेंगे कि sir ये जो function है ऐसे नहीं कि कुछ भी हो जाए आपने सिखा रखा है में कि traveling wave होने के लिए आपने हमें सिखा रखा है कि traveling wave होने के लिए ये function जो है ये t minus x upon v types कुछ होना चाहिए क्या होना चाहिए t minus x upon v types होना चाहिए या फिर t plus x upon v types होना चाहिए I hope you remember that ये तब था जब wave positive x के लोग जा रही है ये तब था जब wave negative x के लोग जा रही है लिए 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 सक्टिव इफ wave is traveling along positive x this is the wave if traveling along negative x ऐसे कभी ने कभी standing wave भी बनेंगी बना देंगी विडा अंप उत्यार बेटे हर तरह की wave बनाने में हर तरह के काम करने में अपन लोग तो ready बैठे हैं कर देंगे अगले के I hope it's okay तो किसी time tip पर tuning fork के oscillate करने कारण या फिर किसी भी sound के source करने कारण sorry, source के vibrate करने कारण medium particles जो होंगे वो oscillate करेंगे और उनके oscillation करने को हम इस तरह से बड़ा किसी mathematical equation की form में लिक पाएंगे that equation is known as equation of sound in terms of displacement in terms of displacement इसलिए इसका नाम निकाल दिया displacement wave सिर्फ nomenclature displacement wave है wave तो यह sound ही है लेकिन उसी sound wave को हम किस तरह से interpret कर रहे है medium particles का x-axis के लोग जो displacement है उसकी terms हम जानना चाह रहे है इसलिए हमने इसलिए क्या नाम निकाल दिया क्या नाम निकाल दिया बड़ा displacement wave यह मत समझना है कि displacement wave को नई wave आगी है अरे sound wave ही है sound wave को हम सोच रहे हैं समझ रहे हैं देख रहे हैं किसकी terms में medium particles के displacement sorry ऐसे नहीं ऐसे medium particles के u-u displacement की terms में और वो जो equation इस displacement को बताएगी that equation is our equation of sound wave और बेटर तरीके से बोलना चाहो तो equation of sound wave in terms of displacement या फिर इस equation को बोलता सर्थ this is our displacement wave मनी में हम जानते हैं कि नाम बहले हमने displacement wave बोलो दियाओ है तो ये sound wave है तो sound wave चलिए बच्छो माल लीजी कि ये आपके पास बड़ा कोई ने कोई tuning fork और ये tuning fork ऐसे ऐसे oscillate कर रहा है इसके u-u oscillate करने के कारण इस tuning fork से x distance दूर जो particle यहाँ होना चाहिए था वो भी oscillate करने लग गया और वो u-u oscillate करने लग गया maximum displacement जो है इसका s-naught आ रहा है तो s-naught एक तरह से amplitude हो गया और ये particle ऐसे, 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 ऐसे होगा किसी time t पर ये वाला particle यहाँ से s-distance दूर चला गया maximum कितना आ सकता है s-naught इधर, s-naught इधर किसी time t पर अब सुलना किसी इस tuning fork के oscillate करने कारण यहाँ से x-distance दूर वाला particle किसी time t पर s-distance दूर चला गया है वो equation जो इस displacement को बदा पाएं that equation is known as equation of the traveling wave और हम जानते हैं कि अगर ये tuning fork अगर इस तरह से shm करेगा, तो medium particles सारे के सारे shm करेंगा and equation will look like this s equals to s not sine omega t minus kx plus theta मैं हलका सा बोर करूँगा आपको मैं सारे के सारे meanings वापिस से लिखूँगा s क्या है, क्या है बिटा s? आप बोलोगे, सिर्फ x distance पर जो आपका medium particles था उसका कितना displacement है या आपका s है displacement किस तरह है, transverse direction में या longitudinal s is giving us longitudinal displacement of medium पढ़ने का तो ये s not क्या है? क्या है s not? आप बोलोगे, सिर्फ आपका amplitude है किसका? displacement का amplitude है इसलिए s not को हम बिड़ा नाम दे सकते हैं displacement time period, time period मतलब इस particle को पूरा चकर काटने में कितना समय लाएगा वो और f मतलब frequency एक second में कितने चकर काटने इसका omega, source का omega, इसका frequency, source की frequency, इसका time period, source का time period, same होगा omega कौन decide करता है? source decide करता है so omega is angular frequency it is of course decided by source बिड़ा source decide करेगा और कौन करेगा okay आखे चले, बिड़ा t और f तुम समझी के आप अलग लग से क्या बोड़ा next is यह के क्या है कभी बता रखो का है बिड़ा इस k को हम लोगों ने नाम दिया था I really hope कि मेरे बच्चों को याद होगा that was angular wave number इसको आप बिड़ा 2 pi by lambda भी लेख सकते हो lambda is of course wavelength velocity of wave बिड़ा याद कीजिये velocity of wave या फिर इस case में velocity of sound can be written as I really hope कि आपको याद होगा that is omega by k that is omega by k अगर ना याद हो तो मैं बिड़ा अपको फिर से प्रूव कर सकता हूँ मैं इसमें कह सकता हूँ कि omega को बाहर निकान लो omega को बाहर निकान लो तो तुमर पास आएगा sin omega बाहर आगे t बिड़ा ठीक है ऐसे लिख सकता हूँ ठीक है ऐसे लिख सकता हूँ बड़ा स्केक में नहीं चलिया है t अब compare करो कि कि किसी में traveling wave की equation में t minus x upon v आना चाहिए क्या ये t minus x upon v आ रहा है yes it means that it is an equation of traveling wave traveling along positive x axis compare किया तो this omega y is your v that is velocity of wave a velocity of sound ये बड़ा के पास वे लो still of sound क्या बढ़िया बात है सारी बाते repeat थी बिलकुल दो traveling wave के अंदर पढ़ रखी थी सारी के सारी बाते more or less हमने वही लिखी है मैंने कोई अभी तक नई बात नई बात बिलकुल नई लिखी है है ये नहीं बेड़ा मेरे पास कोई नहीं बात कहा से लिख दो आएंगे दिरे दिरे आएंगे यहां तक समझना गया अब मैं एक बात दो बोलूँगा मैं तो इस medium particle की velocity और acceleration तक सोच सकता हूँ अगर आप मुझसे पूछ लो कि what is speed या बिड़ा velocity speed of medium particle तो मैं कहूंगा बड़ा अगर आपको particle की अगर speed चाहिए तो इसका किसी भी time पर displacement तो S है X नहीं S है तो आप को गए से particle की जो velocity है उसको आप बड़े आराम से कह सकते हो del S by del T तो इने del क्यों लिख रहे हो D S by del T लिख दो ना बड़ा D S by del T लिख लिख हमने ना इसमें partial differentiation किया है X को fix माना है याद करो ऐसे partial differentiation हम लोगों ने वेवां स्ट्रिंग में लिखिया थे बड़े displacement को time की respect में differential होगो velocity तो आजाएगी करना differentiation S not ठीक है omega भारा जाएगा क्यों भारा जाएगा T का coefficient है sin का differentiation cos omega T minus kx plus theta maximum speed किसी भी particle की कितनी हो सकती है आप बोलो sir medium particle की maximum speed sir मुझे नजर आ गई है S not into omega हो सकती है S not क्या है omega क्या है S not है medium particle का longitudinal displacement का amplitude और omega of course हमारी angular frequency ठीक है यह पसंदी है मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ S not omega cost of something can be written as under root of 1 minus sin square under root of 1 minus sin square this can be written as S square upon S not square E S not S not cancel but the speed of political का आप लिख सकती हो omega times under root of S not का S square minus S S not क्या है displacement का longitudinal direction में displacement का amplitude S क्या है किसी भी time पर मेटा political का displacement कितना है में थो मैं थोड़ा सा इसको मिटाना चांगा है हाला कि ये सारी बाते बड़ा repetitive है लेकिन आप लोग chapter के साथ comfortable हो जाओ इसलिए मैं बात लोगो repeat कर रहा हूँ अधर्वाइल ऐसी बाते हम लोगो ऐसे चैंग में भी किती ऐसी बाते हम लोगो ने wave on string में भी किती मैं वही बाते repeat कर रहा हूँ लेकिन तुम लोग chapter के साथ comfortable हो जाओ कि हाँ यार कुछ नहीं है आता है अपने को सारा बस इसलिए मैंने सारा सारा काम आप इस repeat किया है तो इस velocity of particle वाली बात को सुनना ये जो particle oscillate कर रहा है tuning fork के oscillate करने कारण ये जो medium particle यूँ यूँ oscillate कर रहा है अब इसकी कहानी सुनना ये वाला particle जब अपनी mean position पे होगा mean position मतलब s equals to 0 पर होगा तो बड़ा इसकी velocity of particle होगी s not into omega maximum होगी तो यहाँ पर इसकी speed होगी सबसे ज़ाद s not omega या तो left में होगी या right में होगी वो depending on बड़ा particle किदर ज़ाद है ठीक है extreme extreme सबसे दूर इधर जा सकता है इसी तरह से सबसे दूर इधर जा सकता है यहाँ पर s की value s not है यहाँ पर s की value s not है s की value अगर s not रखूँगा s not, s not बड़ा cancel यहाँ पर आपके particle की speed होनी चाहिए 0 होनी चाहिए बड़ा यह तो extreme position है यहाँ पर आपका particle पल्टा है पल्टा है तो बड़ा आपर velocity आपकी 0 होनी चाहिए यही नहीं हमें तो भी पता है कि यहाँ से अगर s distance दूर रहा कब इसकी velocity कितनी होगी बड़ा velocity राइट में देऊ सकती है लेफ्ट में देऊ सकती है depending on बड़ा particle लेफ जार राइट जार है इस velocity को हम बड़े आराम से लिख चुके हैं क्या लिख चुके हैं बच्चों ओमेगा टाइम्स अंडर रूट ओफ s not का square माइनस s का square और जैसे जैसे particle दूर जाएगा s की value बड़ेगी तो particle की velocity घटेगी घटनी बचाहिए दूर जाएगा लोड़ा particle velocity घटनी चाहिए क्योंकि हम जानते हैं कि इसका acceleration जुरू सेंटर की तरफ है सर कैसे पता लगा इसका acceleration center की तरफ है अरे भाई जब आपका tuning fork और SHM कर रहा है तो सारे के सारे medium particle SHM करेंगे और सारे के सारे medium particle लगर SHM करेंगे तो ये वाला particle भी SHM करेगा और इसका acceleration जुरू सेंटर की या equilibrium position की तरफ रहेगा निकाल भी लेंगे थोड़ी दिर में तुम बिल्कुल चिंता मत करो acceleration भी निकाल लेंगे अब लो लेकिन अभी तक हमने बाते की है सिर्फ और सिर्फ velocity के कौन से वाले particle की velocity कित्ती कित्ती है हम बड़े आराम से समझ रहे बिटा मुझे है न acceleration of particle चाहिए बड़ा मुझे यह जो particle यू यू ऐसे चम कर रहा है यह जो particle यू ऐसे चम कर रहा है मुझे इसका acceleration चाहिए acceleration of particle is of course बड़ा आपने particle की जो velocity निकाली है उसको differentiate कर दो sorry बड़ा d नही del हाला कि d b लिख दे तो अब भी differentiate तो t के respect में करता है लेकिन लिखने में del अच्छा लगता है बड़ा पार्टिकल की जो velocity है इसको differentiate करना है अभी करता हूँ time के respect में s not और omega तो बहार आ गया t के respect में differentiate कर रहे हूँ t का coefficient है omega तो एक omega भी बहार आ गया cos का differentiation है minus sin omega t minus kx plus theta this is the acceleration of particle acceleration of particle को में एक दरे के से और लेख सकता हूँ minus omega square 2 ठीक है ये s not sin omega t minus kx plus theta बड़ा ये s not sin omega t minus kx plus theta बड़ा ये तुमारा s था मैंने बड़ा मिटा जुरूर दिया किसी भी time पर आपका जो displacement था minus omega square into s minus sin सिर्फ और सिर्फ रही बता रहा है कि अगर आपका displacement left में वा तो acceleration राइट होगा अगर आपका displacement left में है sorry अगर आपका displacement right में है तो acceleration left होगा अगर आपका displacement left में है तो acceleration right होगा and that's it और जहां पर s की value maximum होगी ये वाला point और ये वाला point वहां पर आपका acceleration सबसे जादा होगा तो जो particle tuning forth के oscillate करने कारण जो medium particles oscillate कर रहे हैं उनका maximum acceleration का जो magnitude है वो आप समझ गएगा वो बड़ा कितना है omega square into s naught और ये कहां पर है बड़ा जहां पर s की value सबसे जादा है बड़ा s की value कहां पर सबसे जादा है extreme position पर s की value सबसे जादा है बलकि आप ये भी कहा सकते हो कि जो equilibrium position है जो भी equilibrium position है वहां पर of course s की value 0 है s की x की नहीं s की value 0 है और s की value 0 है तो वहाँ पर आपके particle का acceleration भीटर 0 है acceleration तो 0 आ नहीं था तो कि mean position पर आपकी speed सबसे ज़ादा speed सबसे ज़ादा तो of course आपका acceleration तो 0 होना चाहिए ठीके बच्चों इस बात कुना हलका सा diagram में दिखाये तो हलाकि इस diagram में दिखा सकता हूँ यह आपका s equals to 0 यह left extreme यह s not इधर यह s not इधर इस particle के पास acceleration आएगा इधर की तरफ omega s square into s not जब यह particle चलते चलते यहाँ पहुँच जाएगा तो acceleration आएगा ऐसे और उसकी value होगी omega square s particle अगर यहाँ पर होगा तो यह तो इक रिल्दिन position है बड़ा यहाँ पर acceleration आएगा 0 यहाँ से left अगर particle होगा तो उसका acceleration आएगा right यहाँ से अगर right में अगर particle होगा तो उसका acceleration आएगा left अगर displacement s है तो acceleration का magnitude आएगा omega square into s सर माइनस क्यूनिट का इस बार आपने बड़ा minus sign तो सिर्फ हो सिर्फ डारेक्शन बताने के लिए था direction मैंने arrow से दिखा दिया है displacement इस तरह तो आए acceleration इस तरह सो सिंपल किसी भी समझदार बच्चे के दिमाह में बात set होताने ची कि यार ना longitudinal wave तो बिलकुल traveling ने जैसी है पस traveling wave के अंदर जैसे जैसे disturbance यू जा रहे थी medium particles ऐसे से जा रहे थे और इस बार disturbance यू जा रहे है tuning fork ने यूँ oscillate करना start किया तो जितने medium particles थे उन्होंने ऐसे ऐसे oscillate करना start कर दिया इस बार यूँ oscillate नहीं कर रहे है इस बार आपके अप कितनी बात समझे हो उस बात को पढ़ाख हम ठुड़ा सा और आके पढ़ाख उस बात को हम एक सवाल से चेक करते हैं एक चोटा सा सवाल करते हैं सवाल से ID भी लग जाए विण बढ़ा कि अपन कितनी बात को समझे चलिए बढ़ा बड़ा एक्वेशन उफ साउंड वे आम रहों गिवन है एक्वेशन इस लाइक्वेशन इस 10 मिक्रोमेटर साउंड थाउजन टी माइनस 3X अंदर बड़ा उनित नहीं लिख्यो विये इट मेंस देट S I unit फाइंड बड़ा खुदी करने सारा का सारा स्वाल सौरी बाते सिका रखें डिस्प्लेस्मेंट एंप्लिट्यूड अंगुलर फ्रेक्वेंसी फ्रेक्वेंसी एंगुलर फ्रेक्वेंसी एंगुलर फ्रेक्वेंसी आपे बाते सारे काम करों फिर वन पूचेंगें मSec पहले इतने सारे काम लेट आओं फिर आगे की बात भी बढ़ाते हैं चली पेटा, वट इस दे डिस्प्लेस्मेंट टेंप्लेटिउड, इसका मतलब जो भी आपका साउंड सोर्स रहा होगा, उसने पेटा इस तरह से वाइबरेट करना स्टार्ट किया होगा, तो आपके जो मीडियूम पाल्टिकल्स है, वो भी ऐसे-ऐस से उसिलेट करने लगते हैं, और जो डिस्प्लेस्मेंट का एंप्लिट्यूड है, वो दस माइक्रो मीटर है, अच्छी बात, आगे चलते हैं, एंगुलर फ्रिक्वेंसी, ओमेगा, बड़ा कंपेर कर लो, ओमेगा टी माइनस के एक्स, बड़ा ही ओमेगा 1000, कुछ नहीं बोल रखा, तो SI unit, that is radian per second, what is frequency, we know that frequency is omega upon 2, that is 500 upon pi, hertz is the unit, आप CPS बिल एक्सक्ति हो, cycle per second, 50 upon pi का अर्थ ही है, कि इतने number of oscillations बड़ा, आपके medium particles per second करें, angular wave number, angular wave number is our k, k is 3, unit is of course radian per meter, what is the wavelength, we know that k is equals to 2 pi by lambda, so that gives me lambda is equals to 2 pi by k, that comes out with 2 pi by k, कितना था, 3 था क्या, कितने meter, answer radian नहीं आपके, radian तो बड़ा cancel हो, इतने meter बड़ा आपका, wavelength, अच्छी बात, speed of wave, बड़ा velocity of wave, आप ऐसे भी कह सकते हैं, कि सर, lambda into f, बड़ा lambda कितना है, lambda है, 2 pi by 3, frequency कितनी है, 100 upon pi, pi से pi cancel, I think it is 1000 by 3, अगर यह SI unit है, तो obviously meter per second, को बच्छे कहते हैं कि सर, ठीक है, lambda और f तो अपने बाद में निकाला है, सर में क्या मैं इसको omega by k कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकते हूँ, omega था 1000, radian per second, के था आपका 3 radian per meter, radian से radian cancel हो क्या है, that is 333.3 meter per second, same answer बड़ा, यह आपकी speed of sound, तो sound अगर आगे जाएगी, तो बड़ा इस तरह सापके medium particles डिस्प्लेस करेंगे, यह सारी को सारे कहा हूँ, अभी तक सवाल और भी है, सुनिए, लिखिए, बड़ा चटा था, 7, maximum speed of medium particle, 8, speed of medium particle, which is x equals to 6 micrometer, away from equilibrium position, बटाए दो सवाल कुरू, फिर आगे बड़ता हूँ, maximum speed of medium particle, maximum speed बटाए बड़ता हूँ की एक्विलिक्रिम पोजिशन पर होती है, and that is, of course, S not omega, मैं सैड़ में लिख दूँ, V max is equals to S not omega, S not है 10 micrometer, वो है बड़ा 1000 radian per second, बड़ा हमारे पास answer आगे, micro को बड़ा मैंने 10 rest to power 3 से multiple, 10 is minus 3 और बच गया, तो मैं सिन्हे लिख दू, 10 into 10 rest to power minus 3 meter per second, या फिर ऐसे लिख दू, that is 10 millimeter per second, या आपके medium particle की maximal speed है, उस particle की speed बताओ, जो particle equilibrium position से, 6 micrometer दूर है, 6 micrometer दूर है, जैसा कि हम से पूछा गया, कि equilibrium position से, 6 micrometer दूर रहने वाले particle है, उसकी speed बताओ, बताओंगे, equilibrium position से, 6 micrometer दूर अने वाले particle है, यह right भी जा सकता है, left भी जा सकता है, लेकिन इसकी speed का formula, दोनों केस में सेम रहेगा, that will be, speed is equals to, omega times under root of, amplitude का square, minus equilibrium position से कितना दूर है, omega है बढ़ा, thousand, radian per second, S naught कितना बढ़ा, 10 micrometer, minus, S naught कितना है, S कितना है, कितना दूर गया था, यहां से 6 micrometer, this gives me, thousand तूर ठीक है बढ़ा, 10 का square, 100, 100 minus 36, 64, 64 का root कितना आगया, 8, micrometer, per second, so that comes out to be 8,000, बढ़ा मैं इसको रिशता हूँ, 8 mm per second, यह हमारा answer, ठीक डा, calculation तुम्हें बढ़ा चेक लगा, यह हमारा answer, अगला सबार, 9, maximum acceleration of medium particle, यह जो medium particle oscillate कर रहा है, इसका maximum acceleration केतना हो सकता है, तो मेरे बच्चे मारे सार, कोई सोच नहीं खास जरूत है नहीं, extreme position पर, extreme position पर acceleration की value, maximum हुआ करती थी, and that was omega square into S naught, और हम लेख सबते, omega square, तो बढ़ा thousand का square, S naught, S naught बढ़ा 10, into 10 raise to power minus 6, फिर यह 10 raise to power minus 6, किस बात का लगया, अरे बढ़ा, meter में करना पूरूँगा, answer तुम्हे SI unit में चाहिए, यह 10 raise to power 6, और 10 raise to power minus 6, cancel, answer comes out to be, 10 meter per second square, यह आपके medium particle का, आगे चली बताशो, last सवाल पूछाओ, इसमें, ऐसे simple सा ही है, कोई खासा से कमाल नहीं है, लेकिन फिर भी, जितने बाते बाते पढ़ाई हैं, उसकी बैस पूछो सकता ही हूँ, बिटा, उस particle का acceleration बताओ, जो particle equilibrium position से, 5 micrometer दूँ है, find acceleration of particle, away from equilibrium position, away from equilibrium position, away from equilibrium, by 5 micrometer, equilibrium position से, 5 micrometer दूँर अगर गोई particle है, तो उसका acceleration, बताओ, बिटा, उसका acceleration होगा, omega square into s, omega square बिटा कितना हो गया, this s कितना है, s मतलब equilibrium position separation, बिटा, वो कितना है, 5 micrometer, 10 rest to a minus 6, इद उनों cancel, बिटा, answer comes out to be, 5 micrometer per second square, यह अबर answer बिटा, तो इस बातों को सोचना हो, कोई बहुत tough task तो था ही नहीं, आसान साई task था, कोई बड़ाइस में भारी बात थी नहीं, बट फिर भी आपको हलका-फलका idea तो लगा, आपको इस बात का conviction भी लगा, कि sound waves is not that much different from our traveling wave, सिर्फ only difference is, वहाँ पर सारे के सारे medium particles, transverse direction के अंदर oscillate कर रहे थे, यहाँ पर आपके सारे के सारे medium particles हों है, वो longitudinal direction के अंदर oscillate कर रहे थे, इतना ही फर्क था, बागी कोई बड़ा बड़ा फर्क नहीं है, यहाँ आपको idea लग भी गया होगा, है ना, अब एक छोटी सी बात और, ऐसे, simple सी बात है, उसको mathematical interpretation भी देखेंगे, बड़ आपकी feel के लिए बात सनो, compression pulse, यह compression pulse का अर्थ क्या है, सुनी बेड़ा, आपका जो tuning fork है, मैं गड़ा sound का source मान रहा हूँ, tuning fork को, कि कि वो सबसे आसान था, यह tuning fork ऐसे ऐसे oscillate करने लगा, यह tuning fork जैसे जैसे यह oscillate करने लगा, इसने medium particles को भी ऐसे ऐसे oscillate करना start किया, अब हुआ क्या, कि जब कोई sound नहीं थी, थी, जब कोई sound नहीं थी, तो आपके जो air के particles जैसे अएसे पड़े थी, एक बड़ा air particle यहाँ पे, एक अएसे air particles ऐसे थे, लेकिन जैसे tuning fork ने यूँ oscillate करना start किया ऐसा हो सकता है कि आपके जो particles हैं वो ऐसे ऐसे एक दूसरे के नजदीक आज़े यो तो oscillate तो करी रहे हैं तो किसी time पर ऐसा हो सकता कि इधरवाला particle यूँ आए और इधरवाला particle यूँ आए तो ऐसा हो सकता है जैसे tuning fork ने यूँ oscillate करना किया start किया medium particles यूँ oscillate करना start किया तो किसी instant पर medium particles ऐसे नजदीक आगे जैसे ही medium particles ऐसे नजदीक आगे तो आप कह सकते हो कि इस localized region के अंदर इस इतने से क्षित्र के अंदर हमारे particles की density बढ़ गई है और गर density बढ़ गई है तो यहाँ पर आपके particles का जो air का जो pressure है बड़ा वो भी यहाँ पर बढ़ गया है pressure जो होगा वो बड़ा यहाँ पर आपके density के directly proportional होता है तो यहाँ पर बड़ा pressure हलका सा बढ़ गया है तो वैसे तो हम जानते हैं कि हर जगर pressure बड़ा P atmospheric होता है लेकिन यहाँ पर जो pressure होगा वो P atmospheric plus something होगा P atmospheric plus something होगा and this something must be positive यह जो आपके पास arrangement आया है localized region आया है जहाँ पर pressure हलका सा बढ़ गया है इसको मैं बढ़ा एक नाम दे रहा हूँ अरे प्यारे बच्चों क्या नाम दे दिया मैंने इसको compression pulse और यह जो compression pulse यहाँ पर create हुई है यह compression pulse हमेशा यहाँ नहीं रहेगी यह compression pulse लगातार disturbance के साथ आगे भागती रहेगी और जिस speed से यह आगे भागेगी उसको हम बोल देंगे बड़ा velocity of sound या फिर speed of sound simple यह है हमारी compression pulse तो medium particles के यूँ oscillate करने कारण medium particles के सेपरेशन घटता भी है जैसे medium particles के सेपरेशन घटेगा तो उस region के अंदर अचानक से आपके density बढ़ जाएगी density बढ़ जाएगी तो उस localized region में आपका pressure अलका सा बढ़ जाएगा जिस region में आपके density बढ़ी हुई है pressure बढ़ा हुआ है that region is our compression pulse and this compression pulse is not stationary fair ना ऐसे ही एक टर्मोर that is rarefaction pulse आपका tuning fork था ये tuning fork बढ़ा ऐसे ऐसे oscillate कर रहा था जैसे ही आपका tuning fork इस तरह से oscillate कर रहा था वैसे ही वैसे ही क्या होगा कि जो medium particles पहले है ऐसे ऐसे आराम से एक दूसरे से uniform distance पे थे density हर जग़ा सेम थी तो pressure हर जग़ा सेम था कितना pressure था atmospheric pressure लेकिन जैसे आपका tuning fork ये ये oscillate करना start हुआ तो ऐसा हो सकता है कि किसी x पर किसी t पर ये वाले particle left चले जाए और ये वाले particle right चले जाए सर्फ इस कारण से क्या होगा इस कारण से क्या होगा कि यहाँ पर जो situation पहले ऐसी थी वो situation ऐसे होगी ये वाले particle इधर पहुंच गए क्योंकि particles तो oscillate कर रहे हैं अगर नजदीक आ सकते हैं तो किसी टापर दूर पी आ सकते हैं तो जैसे ही ये दूर गए तो इस comparison अगर देखू तो आपकी density जो है वो घट गई है density अगर घट गई है तो pressure भी तो खट गया है इस pulse को इस disturbance को बढ़ा हमें एक नाम दे रहे है क्या नाम दे रहे है बढ़ा this is our rarefaction pulse sir rarefaction pulse का अर्थ क्या हुआ rarefaction pulse का अर्थ क्या है कि यहाँ पर जो pressure है वो हमारे atmosphere pressure से हलका सा कम है sir कम क्यों है बढ़ा अगर particles के बीच के बीच को अगर ये distance होती तो pressure पैपी atmospheric होता अब आपके particles के विचे distance हलकी से बढ़ गई है तो density हलकी से घट गई है और अगर density घटेगी तो pressure भी तो घटेगा और अब जो नया वाला pressure होगा उसमें बड़े आराम से बोल पाऊंगा P atmospheric plus P small p तो आपना तो घट जाएगी हाँ हाँ घट जाएगी मैं जानता हूँ कि यह जो P है यह आपका negative है पिछली बार बढ़ गए थी तो P हमारा positive था इस बार बढ़ा P हमारा negative है तो यहाँ बढ़ा आपके pressure हलका सा कम हो गया और यह disturbance हमेशा यहाँ नहीं रहेगी जैसे जैसे आपके medium particles यह उसलेट कर रहे हैं उसको बढ़ा हम बढ़ा आराम से बोल सकते हैं बढ़ा speed of sound यहाँ बढ़ा velocity of sound तो अब सुनो इस बात को इसका मतलब यह वा कि sound की जो wave है उसको हम दो तरीके समझ सकते हैं एक तो यह कि जैसे tuning 4 ने oscillate करना start किया और सारग सारग मीटियम particles ने yu yu oscillate करना start किया लेकिन हम एक बाग और समझ गया कि मीटियम particles के yu yu oscillate करने करण एक फर्क और आ रहा है कि मीटियम particles के भी region में नजदिक आएंगे तो वहाँ पर density अचानक से बढ़ जाएगी वहाँ पर अचानक से pressure बढ़ जाएगा कि किस तरह से pressure को घटले बढ़ने से भी हमारी जो wave है उसको हम interpret कर साथ है करेंगे ज़रूर करेंगे I hope इतना समझ में आगया हूँ